Jharokha चैनल के नन्हा स्कूल कार्यक्रम में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। हमें यह बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने नन्हा स्कूल कार्यक्रम छोटे बच्चों की कक्षाओं के लिए हिंदी भाषा के पाठों पर बनाया है। नर्सरी, प्राइमरी और मिडिल स्कूल की कक्षाओं, यानी कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए इसे तैयार किया गया है। CBSE के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक रिमझिम का पहला पाठ इस बार लिया जा रहा है।
पाठ का शीर्षक है Rakh ki Rassi. यह एक कहानी है। आओ प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम इस कहानी का सारांश जान लेते हैं। लोनपोगार तिब्बत के राजा के मंत्री थे। वे बहुत चतुर थे, परंतु उनका बेटा बहुत ही सीधा और भोला था। पिता चाहते थे कि उनका बेटा भी चतुर और समझदार बने। उन्होंने उसे अनुभव पाने और अपनी बुद्धि लगाकर काम करने की सीख देने के लिए एक उपाय निकाला। उन्होंने उसे एक सौ भेड़ें दी और कहा कि वह उन्हें बाजार ले जाए, पर इन्हें न तो मारना और न ही बेचना, और शाम को जब घर लौटो तो इन पर एक सौ बोरे जौ के लदे हो। वह शहर तो गया, पर उसके पास जौ खरीदने के लिए पैसे न थे। वह परेशान होकर एक किनारे बैठ गया। कुछ देर बाद उसके पास एक लड़की आई। उसने दुखी होने का कारण पूछा। लड़के ने पिता की बातें बता दी। लड़की ने उपाय बताया कि भेड़ों के बाल बेचकर जौ खरीद लो। उसने ऐसा ही किया, पर पिता खुश नहीं हुए। उन्होंने उसे अगली बार शहर भेजते हुए कहा कि भेड़ों के बाल बेचने वाली बात उन्हें पसंद नहीं आई। फिर से जाओ और एक सौ बोरे जौ लेकर आओ। वह फिर शहर गया। वह उसी तरह परेशान बैठा था। लड़की फिर से आई। इस बार उसने उसके सींगों को काटकर बेचने की सलाह दी। बेटा सौ बोरे जौ लेकर पहुंचा, पर पिता को यह भी पसंद नहीं आया। पिता ने उससे सब हाल कहने को कहा। बेटे ने अपने पिता को सारी कहानी सुना दी। लड़की की चतुराई को परखने के लिए पिता ने कहा कि वह लड़की राख की नौ हाथ लंबी रस्सी बना कर दे। लड़की ने जवाब भिजवाया कि पिता को वह रस्सी अपने गले में पहनना होगी। पिता ने शर्त मान ली। लड़की ने नौ हाथ की रस्सी एक सिल पर रखी और उसे जला दिया। जल जाने पर भी रस्सी की बनावट वैसी ही अनी रही। लड़की सिल सहित रस्सी लेकर लड़के के पिता के पास गई। पिता ने देखा कि यदि वह रस्सी को उठाएंगे तो वह टूट जाएगी। तब उन्होंने लड़की को चतुर मान लिया और उससे अपने बेटे की शादी करवा दी। अब उन्हें अपने बेटे के भोलेपन की चिंता नहीं रह गई थी। उसके साथ उसकी चतुर पत्नी जो थी। तो यह था इस कहानी का सारांश।
अब हम इसके प्रश्नों को हल करेंगे। सबसे पहले भोला भाला हिस्से वाले प्रश्न करते हैं। प्रश्न पहला, तिब्बत के मंत्री अपने बेटे के भोलेपन से चिंतित रहते थे। तुम्हारे विचार से वे किन किन बातों के बारे में सोचकर परेशान होते थे?
वे जिन बातों को सोचकर परेशान होते थे, वे इस प्रकार रही होंगी। भोला लड़का चतुर चालाक दुनिया में अपना गुजारा कैसे कर पाएगा? लोग इसे ठग लेंगे, इसे सदा दुख झेलने पड़ेंगे। कोई लड़की शादी के लिए उसे पसंद न करेगी। तुम तिब्बत के मंत्री की जगह होती तो क्या उपाय करती? हाँ मैं उसे संसार के बारे में बताती, दुनियादारी क्या होती है, समझाती, उसे व्यवहारिक अनुभव कराने के उपाय करती। और अब हम शहर की तरफ़ हिस्से वाले प्रश्न करते हैं। प्रश्न पहला, मंत्री ने अपने बेटे को शहर की तरफ़ रवाना किया। मंत्री ने अपने बेटे को शहर क्यों भेजा था? हर मंत्री ने अपने बेटे को शहर इसलिए भेजा था ताकि वह व्यवहारिक रूप से दुनियादारी को जान सके। प्रश्न, उसने अपने बेटे को भेड़ों के साथ शहर में ही क्यों भेजा? ख, उसने अपने बेटे को भेड़ों के साथ शहर में ही इसलिए भेजा क्योंकि शहर के लोग ही ज़्यादा चालाक और दुनियादार होते हैं, इसलिए उनके संपर्क में आकर उसे भी सीख मिलेगी। प्रश्न, तुम्हारे घर के बड़े लोग पहले कहाँ रहते थे? घर में पता करो। आस पड़ोस में भी किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में पता करो जो कि किसी दूसरी जगह जाकर बस गया हो। उनसे बातचीत करो और जानने की कोशिश करो कि क्या वे अपने निर्णय से खुश हैं। क्यों? पुरुष, बच्चे से बात करो। यह भी पूछो कि उन्होंने वह जगह क्यों छोड़ दी। इसे आपको खुद ही करना है। प्रश्न दूसरा, जो एक तरह का अनाज है जिसे कई तरह से इस्तेमाल किया जाता है, इसकी रोटी बनाई जाती है, सत्तू बनाया जाता है और सूखा भूनकर भी खाया जाता है। अपने घर में और स्कूल में बातचीत करके कुछ और अनाजों के नाम पता करो। उत्तर, अनाजों के नाम गेहूँ, धान, जौ, मक्का, बाजरा, ज्वार। प्रश्न तीसरा, गेहूँ और जौ अनाज होते हैं और ये तीनों शब्द संज्ञा है। गेहूँ और जौ अलग अलग किस्म के अनाजों के नाम हैं, इसलिए ये दोनों व्यक्तिवाचक संज्ञा है और अनाज जातिवाचक संज्ञा है। इसी प्रकार रई मझ व्यक्तिवाचक संज्ञा है और प ठ प जातिवाचक संज्ञा है। प्रश्न, नीचे दी गई संज्ञाओं का वर्गीकरण इन दो प्रकार की संज्ञाओं में करो। ले धातु शेरवानी, भोजन तांबा, खिचड़ी, शहर, वेशभूषा। उत्तर, व्यक्तिवाचक संज्ञा। ले शेरवानी, तांबा, खिचड़ी जातिवाचक संज्ञा। धातु भोजन, शहर, वेशभूषा। प्रश्न, खातिवाचक संज्ञा के लिए तीन तीन ऊपर लिखी हातिवाचक संज्ञाएँ खुद सोचकर लिखो।
उत्तर, धातु जातिवाचक संज्ञा है। इसकी व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम रख सकते हैं तांबा, जस्ता, पीतल। भोजन जातिवाचक संज्ञा है। इसकी व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम रख सकते हैं दाल, चावल, रोटी। शहर जातिवाचक संज्ञा है। इसकी व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम रख सकते हैं मुंबई, पटना, भोपाल। वेशभूषा जातिवाचक संज्ञा है। इसकी व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम रख सकते हैं साड़ी, सलवार, कमीज। अब तुम सेर, मैं सवा सेर वाले हिस्से के प्रश्न करेंगे। प्रश्न पहला, इस लड़की का तो सभी लोहा मान गए। खाना सचमुच नहले पर दहला, तुम्हें भी यही करना होगा। तुम ऐसा कोई काम ढूंढो जिसे करने के लिए सूझबूझ की ज़रूरत हो। उसे एक कागज़ में लिखो और तुम सभी अपनी अपनी चिट को एक डिब्बे में डाल दो। डिब्बे को बीच में रखकर उसके चारों ओर गोलाई में बैठ जाओ। अब एक एक करके आओ, उस डिब्बे से एक चिट निकालकर पढ़ो और उसके लिए कोई उपाय सुझाओ। जिस बच्चे ने सबसे ज़्यादा उपाय सुझाए वह तुम्हारी कक्षा का दल होगा। उत्तर, इसे आपको ही करना होगा। खुद करने से ज्ञान सरलता के साथ बढ़ता है। प्रश्न दूसरा, मंत्री ने बेटे से कहा, पिछली बार भेड़ों के बाल उतार कर बेचना मुझे जरा भी पसंद नहीं आया। क्या मंत्री को सचमुच ये बात पसंद नहीं आई थी? अपने उत्तर का कारण भी बताओ। मंत्री को यह बात पसंद तो आई थी, लेकिन वह जान गया था कि उसमें बेटे ने कोई बुद्धि नहीं लगाई है, इसीलिए उसने उसे दोबारा शहर भेज दिया ताकि उसे एक और अवसर मिले। अब सींग और जौ वाला प्रश्न करेंगे। में मंत्री के बेटे ने भेड़ों के बाल बेच दिए और दूसरी बार में भेड़ों के सींग बेच डाले। जिन लोगों ने ये चीज़ें खरीदी होंगी, उन्होंने भेड़ों के बालों और सींगों का क्या किया होगा, अपनी कल्पना से बताओ। उत्तर, जिन लोगों ने ये चीज़ें खरीदी होंगी, उन्होंने पहले बालों से ऊन, फिर ऊन से गर्म कपड़े जैसे शॉल आदि बनाए होंगे। भेड़ों के सींगों से उन्होंने कंघी, खिलौने और सजावटी चीज़ें बनाई होंगी। और अब करते हैं बात को कहने के तरीके वाले प्रश्न। पहला, नीचे कहानी से कुछ वाक्य दिए गए हैं। इन बातों को तुम किस तरह से कह सकती हो? चैन से ज़िंदगी चल रही थी, जीवन मज़े से चल रहा था। होशियारी उसे छूकर भी नहीं गई थी। उत्तर, वह जरा भी होशियार न था। मैं इसका हल निकाल देती हूँ। मैं इसका उपाय बता देती हूँ। घ घम की अपनी चालाकी धरी रह गई।
वे कम चतुर साबित हुए। प्रश्न दूसरा, ओ न पौ गार का बेटा होशियार नहीं था। कार और चालाक में क्या फ़र्क होता है? किस आधार पर किसी को तुम चालाक या होशियार कह सकती हो? इसी प्रकार भौला और बहु दादाव के बारे में भी सोचो और कक्षा में चर्चा करो। उत्तर होश ई आर एक सकारात्मक विशेषण है। वह प्रशंसा के लिए प्रयोग में लाया जाता है। आला का एक नकारात्मक विशेषण है। वह धूर्ततापूर्ण चतुराई के लिए प्रयोग में लाया जाता है। भोला शब्द का अर्थ होता है सीधा सादा, सरल। बुद्धू शब्द का अर्थ होता है बेवकूफ़, बुद्धिहीन। लड़की को तुम समझदार कहोगी या बऊददा क्यों? लड़की को हम बुद्धिमान कहेंगे, क्योंकि उसने अपनी बुद्धि से ही जो खरीदने के तरीके निकाले थे और एक चतुर्मंत्री को भी हरा दिया था। अब एक मज़ेदार प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न है नाम दो। कहानी में लोनपुगार के बेटे और लड़की को कोई नाम नहीं दिया गया है। नीचे तिब्बत में बच्चों के नामकरण के बारे में बताया गया है। यह परिचय पढ़ो और मनपसंद नाम छांट कर बेटे और लड़की को कोई नाम दो। नाइमा, डावा, मिगमार, लाखपा, नुखू, फुदोरजे ये क्या है? कोई खाने की चीज़ या घूमने की जगहों के नाम? जी नहीं, ये है तिब्बती बच्चों के कुछ नाम। ये सारे नाम तिब्बत में शुभ माने जाते हैं। ना यह माँ नाम दिया जाता है रविवार को जन्म लेने वाले बच्चों को। वे ऐसा मानते हैं कि इससे बच्चे को उस दिन के देवता सूरज जैसी शक्ति मिलेगी और जब जब उसका नाम पुकारा जाएगा, यह शक्ति बढ़ती जाएगी। सोमवार को जन्म लेने वाले बच्चों का नाम डा वा रखा जाता है। यह लड़का लड़की दोनों का नाम हो सकता है। तिब्बती भाषा में डावा के दो मतलब होते हैं, सोमवार और चाँद। यानी डावा चाँद जैसी रोशनी फैलाएगी और अंधेरा दूर करेगी। तिब्बत में बुद्ध के स्त्री पुरुष रूपों पर भी नामकरण करते हैं। खासकर दोलमा नाम बहुत मिलता है। यह बुद्ध के स्त्री रूप तारा का ही तिब्बती नाम है। जरा हम बेटे का नाम रखते हैं लाखपा और लड़की का नाम रखते हैं डोलमा। तो यह था CBSE के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक रिमझिम का पहला पाठ, Rakh ki Rassi. हमने उसका सारांश, प्रश्नोत्तर और व्याकरण वाला हिस्सा हल किया। कृपया इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।